रियल्मी C67 5G, इसी स्मार्टपोन में हमको 6.72 इंच का Full HD Plus IPS LCD पैनल 120Hz रिफ्रेस्ट रेट के साथ ने देखने को मिलता है, Octa-Code Processor MediaTek का Diamond City 6100 देखने को मिलता है, 50 Megapixel का Dual Real Camera सेटप देखने को मिलता है, 5000 mAh के बड़ी बेटरी 33W के फास्ट चार्च के साथ में यह स्मार्टपोन आता है, रियल्मी नार जो पहले आया था, उसी को थोड़ा वो चेंच करके आपे रियल्मी C सीरीज के मात्यम से इन्होंने दुबारा लौंच करने का फेसला किया है, 14 दिसम्बर को अपने इंडियान मार्गेट में देखने को मिलेगा, जो कि 12 बजने लौंच हो जाएगा, इसमें क्या है कुछ खास फीचर्स और इस पेसी केसन, आज की इस युडिया में मैं आपको फुल डिटेल पे बताने वाला हूँ, नमस्कार दोस्तो, मेना नाम है महेश, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल, महेश रसोया यूट्यूब चैनल चलिए वीडियो को सुरू करते है, दोस्तो सबसे पहले पर डिस्प्ले की बात करूँ तो 6.72 इंच का IPS LCD पैनल देखने को मिलता है, सब्सक्राइब, NM processor chipset लगा हुआ है जो कि ये octafour processor के और इसकी primary clock speed है 2.2 GHz और secondary clock speed है 2.0 GHz साथ में इस processor के आप decent level की gaming performance वगरा कर पाऊगे डे-वाइडे उस करने के लिए phone काफी अच्छा है और camera भी अच्छा कासा या पी दिया गया है साथ में या पर में RAM ROM वो प्राइज की बात करूँ तो दोस्तों इसमें जो RAM टाइप होने वाली है वो होने वाली है LPDDR4X RAM और स्टोरेज होने वाला UFS 252 जोकि एक फास्ट स्टोरेज है वो या पर तीन वेरेंट में ये स्मार्टफोन आने वाला है 4GB RAM, 6GB RAM और 8GB RAM साथ में स्टोरेज मिलने वाला है वो 64GB, 128GB और 256GB तीन वेरेंट में आने वाला है स्टाइटिंग प्राइज होने वाली है बेस वेरेंट की वो सेल के अंदर 10,999 रुपए देखने को उपन को मिलेगी साथ में या पर बेटरी किया जी बात करूं तो दोस्ते आप 5,000 एमेच की आता है में अपरेटिंग सिस्टम की बात को तो एंड्रोड 13 पर आता है दो साल के सॉफ्टर वर अपडेट मिलेंगे 13 पर आएगा 14 15 और तीन साल के सिक्रोटी अपडेट देखने को मिलेंगे रियल्मी की तरब से जो की रियल्मी यू आई पर आता है 14 दिसंबर को इंडिय अपके लिए लाता रहता हूं में तव किसी नई वीडियो के साथ द्रक्त के लिए जाहिन बंदे मात्रां